Hey everyone, तो कैसे हैं आप सब? So मान लीजिए आप एक ऐसे परसन है जिसे officially offender declare किया जा चुका है आप पुलिस से यहाँ छुपते फिर रहे हैं, भागते फिर रहे हैं जिससे यहाँ पे आपका arrest ना हो पाए और पुलिस आपको अपनी custody में ना ले पाए उसके बाद भी आप request करते हैं honorable courts से कि आपको anticipatory bail यहां grant हो सके So क्या इस situation में court आपको entertain करेगा So आज का यह जो case है, वो काफी important judgment है जो इनी चीजों के बारे में बात करता है हर एक चीज को ध्यान से समझेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा सबसे पहले इस case का नाम जान लेते हैं प्रेम शंकर प्रसाद versus state of Bihar 2021 की काफी important, latest और recent judgment है So कुछ facts clear कर लेते हैं इस case के regarding आप देख सकते हैं यह हैं इस case में accused, इनका नाम है प्रेम शंकर प्रसाद यह seek करते हैं for the anticipatory bail यह चाते हैं कि इनने anticipatory bail मिल पाए देखिए आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिने anticipatory bail का meaning नहीं पता होगा anticipatory bail एक तरह की ऐसी bail होती है जो कि एक person तब लेता है जब एक person को लगता है कि वो future में arrest होने वाला है एक person जब apprehension of the arrest में bail लेता है उसको कहते हैं anticipatory bail यह anticipatory bail mentioned है under section 438 of code of criminal procedure 1973 में अब जान लेते हैं यह जो case है वो किन चीजों के बारे में बात करता है और honorable supreme court का इस case में क्या roll निकल के आता है देखिए honorable supreme court ने कुछ important statements हमारे सामने laid down किया regarding this case honorable supreme court यह कहते हैं कि अगर कोई भी person absconder है या proclaimed defender है तो उसे anticipatory bail यहां grant नहीं होगी अब आप बोलेंगे absconder क्या होता है देखिए absconder कोई भी ऐसा person हो सकता है जो की escape कर रहा हो या छुप रहा हो किसी arrest से या custody से इसका एक example से अगर मैं आपको समझाओं तो मार लीजे एक prisoner है वो escape कर रहा है जेल से escape कर लेता है वो और वो छुपता फिर रहा है पुलिस से जिससे उसका यहां arrest ना हो पाए और जिससे उसे यहां दुबारा custody में ना रखा जा सके तो उसको हम कहेंगे absconder और जो उसकी escaping की activity है उसको हम कहेंगे absconding तो यहां जो officially declare किया जा चुका हो कि वो person एक offender है उस चीज़ को कहते हैं हम proclaimed offender honorable supreme court यहां यही कहना चाते हैं अगर कोई person absconder है या programmed offender है तो चाहे वो फिर भी anticipatory bail के लिए सीख करे उसको anticipatory bail यहां grant नहीं की जाएगी यह काफी important चीज़ है इस context में इस case में जो accused है वो approach करते हैं honorable trial court को वो यह कहते हैं कि मुझे anticipatory bail चाहिए basically anticipatory bail के लिए सीख करते हैं accused लेकिन honorable trial court anticipatory bail को denied कर देते है accused की honorable trial court denial के पीछे कुछ reasons specify करते है honorable trial court यह कहते हैं कि accused है वो absconding कर रहे थे जैसा कि मैंने आपको बताया है कि छुपने की कोशिश कर रहे होंगे या भाग रहे थे जिससे उनकी arrest or custody में उन्हें ना लिया जा सके इसलिए उनकी जो anticipatory bill की request है उसको deny कर दिया जाता है और जो accused है इस case में उन पे proceedings चल रही थी according to section 82 and section 83 of criminal procedure code इसलिए anticipatory bill deny की जाती है accused यह कहना था honorable trial court का इस context में देखिए इस case में code of criminal procedure के कई provisions हमारे सामने निकल के आते हैं जिसमें से सबसे पहला है section 82 of CRPC section 82 simply यह कहता है कि अगर किसी court को यह लगता है कि कोई भी एक ऐसा person है जिसके against एक warrant issue हो रखा है और वो person absconded है जिसके against यहां warrant issue हो रखा है जिस absconding की वज़े से वो जो warrant issue हुआ है उस person के against वो warrant execute नहीं हो पा रहा क्योंकि absconded कर रहा है वो person वो person तो छुपा हुआ या कहीं escape हो रखा है जिसकी वज़े से यहां पर जो warrant issue है उसी person के against वो action में नहीं आ पा रहा तो इस situation में court के पास ये power है कि court एक written proclamation publish कर सकता है उसी person के against यहां warranty issue हुआ है देखि रिटन proclamation से यहां मतलब है कि एक तरह की ऐसी return announcement जो कि यह specify करें कि एक particular person offender है इस situation में इस return proclamation को publish करते time court यह कह सकता है कि वो person जिसके against यह return proclamation publish हुआ है वो person एक specified place एक specified time पे appear हो यह कहता है section 82 of criminal procedure code so section 83 of code of criminal procedure भी देख लेता है section 83 simply यह कहता है कि अगर court ने publish कर दिया है कोई return proclamation under section 82 of CRPC तो इस situation में court के पास यह power है कि court order दे सकता है उस person के against यहां पे publish किया गया है return proclamation उस person की यहां movable, immovable यह दोनों तरीके की property को court attach कर सकता है यह power है court के पास according to section 83 of code of criminal procedure so जब trial code accused की anticipatory bail deny कर देते हैं और वो reasons देते हैं तो उसके बाद जो accused है वो approach करते हैं पतना high court को for the anticipatory bail यहां पतना high court grant भी कर देते हैं anticipatory bail to the accused अब आप बोलेंगे कि accused तो abscondor भी था, proclaimed offender भी था तो फिर भी उन्हें grant क्यों कर दी गई है anticipatory bail देखिए जब इस case को further appeal किया जाता है in the honorable supreme court तो honorable supreme court इसी anticipatory bail का जो grant किया है high court of पतना ने उसी चीज़ के regarding यहां पे कुछ statements हमारे सामने रखते हैं honorable supreme court यह कहते हैं यगर कोई भी person abscondor है या proclaimed offender है या किसी person के against section 82 और section 83 of CRPC के according proceeding चला ही जा रही है तो उस person को anticipatory bail grant नहीं होगी वो person यहां entitle नहीं होगा anticipatory bail लेने के लिए लेकिन फिर भी आप यह बोलेंगे कि high court of पतना ने तो anticipatory bail grant कर दी accused को तो इसी चीज़ के regarding भी supreme court ने एक statement हमारे सामने यहां रखी है जिसमें honorable supreme court यह कहते हैं कि जो high court of पतना है जब वो यहां bail grant कर रहे थे accused को तो उन्होंने ignore कर दिया था fact of initiation of section 82 and section 83 of CRPC कहने का मतलब यह है कि पतना high court ने यह चीज़ यहां पर ignore कर दी थी कि accused के उपर proceeding चलाई जा रही है according to section 82 and section 83 of CRPC और कोई भी अगर एक ऐसा person है जिसके उपर proceeding चलाई जा रही है according to section 82 and section 83 of CRPC तो इस situation में उस person को anticipatory bail grant नहीं होगी इसलिए इस case में जो accused है वो entitle नहीं होगा for the anticipatory bail यह कहना था honorable supreme court का देखिए आज का यह जो case था हमारा यह काफी important इसलिए भी हो जाता है कि honorable supreme court ने हमाय सामने अपनी observations और कुछ ऐसी statements लखी है जो की related है anticipatory bail से और जो की हमें बताती है कि अगर एक person absconder है या proclaimed defender है तो उसे anticipatory bail नहीं दी जाएगी तो मुझे उमीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी जिस information को आप यह gather करने आए होंगे वो आपको मिली होगी Have a great day